अब जैसे मैंने क्लिक किया, देखो ये डेटा जो स्टैटिक नहीं है, वो API
Reason why we lose.
hey everyone welcome back to our channel. आज के इसमें बात करेंगे हम ड्रॉप डाउन विजिट के बारे में। तो देखो यार, जब भी हम फॉर्म बनाते हैं तो उसमें हमें ड्रॉप डाउन की जरूरत पड़ती ही है, कभी भी हम फॉर्म बनाए तो। अगर आपको कुछ यूज स्पेसिफिक डेटा यूजर से लेना है तो। तो देखो दो तरीके से ड्रॉप डाउन बनाते हैं, या तो नॉर्मल ड्रॉप डाउन बनाओ, उसमें स्टैटिक ऑप्शन शो कर दो, स्टैटिक मतलब मैनुअली ऑप्शन डाल दो और उसको शो कर दो। दूसरा ऑप्शन होता है कि जो उसका डेटा है वो हम सर्वर से या एपीआई से कॉल करा के हम मंगा रहे हैं। तो आपको पहला वाला तो आई होप आता ही होगा, नहीं आता तो फिर भी एक ओवरव्यू देता हूँ। पहला वाला बनाते कैसे, मतलब स्टैटिक डेटा के साथ। तो मैं सिंपली यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे ऑप्शन डिफाइन कर दूंगा। सपोज पहले में रहेगा इंडिया, दूसरे में अमेरिका, कुछ भी जो भी आपको डालना है आप डाल सकते हो, ठीक है। ये डाल के आप टेस्टिंग करोगे, आपका ड्रॉप डाउन इजीली शो हो जाएगा। बट आप जब रियल एप्लीकेशन के साथ काम करोगे ना, तो आपका सारा डेटा जो है ना वो एपीआई से आएगा, ना कि स्टैटिक होगा। हार्ड कोडेड कुछ नहीं होता रियल वर्ल्ड एप्लीकेशन अगर मैं, मैं बात करूँ तो। तो जब भी आपको dynamic dropdown शो करना है तो वो चीज़ कैसे करोगे वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मैं आपको लेके चलता हूँ इस एपीआई की तरफ। देखो आप कोई भी एपीआई यूज कर सकते हो, अपने, आपने जो भी बैकएंड बनाया उसकी एपीआई होगी, ड्रॉप डाउन में आप वो यूज कर सकते हो। बट मैं एक सैंपल आपको बताना चाहता हूँ, एक कॉन्सेप्ट बस ओवरव्यू देना चाहता हूँ कि डेटा आखिरकार ये प्रिंट करता कैसे, ड्रॉप डाउन में शो कैसे करेगा। अदरवाइज आप कोई भी डेटा लो, कोई भी एपीआई लो, उससे फर्क नहीं पड़ता। तो मैं सिंपली देखो ये एपीआई करता क्या है, अगर मैं इस एपीआई को कॉल करूँ और इसको यहाँ पे कॉल करके दिखाऊं आप लोगों को, तो ये मेरे को एरे ऑफ डेटा प्रोवाइड करता है। जब भी ड्रॉप डाउन में आपको डायनेमिक डेटा शो कराना है तो उसको एक एरे देना होगा, ठीक है, एरे देना होगा तभी वो ड्रॉप डाउन में शो कराएगा। तो देखो ये एक एरे है, एक पूरा एरे है। अगर आपको एरे नहीं पता तो आप ऐसा समझो कि एक एरे एक कंटेनर है जिसमें मल्टीपल वैल्यू स्टोर हो सकती है। तो देखो एक पूरा एक एरे है, इसमें मल्टीपल स्ट्रिंग है, first second third fourth fifth, multiple strings value हो रखी है। तो जब भी आपको ड्रॉप डाउन में शो करानी है वैल्यू तो आपको एरे की जरूरत पड़ती है। तो मैं इस एपीआई को यूज करता हूं और इन कैटेगरीज को अपने ड्रॉप डाउन में शो करूंगा। तो मैं इस एपीआई को कॉपी करता हूं और चलता हूं अपने एपीआई के सेटअप में। मैंने एपीआई कॉल पे आया और मैं यहाँ पे क्रिएट, इसका नाम दे देता हूँ सपोज ड्रॉप डाउन एपीआई, ठीक है, और यहाँ पे अपना यूआरएल दे दूंगा और सेव, ठीक है। मैं इसको एक बार टेस्ट भी करता हूँ, मैंने टेस्ट किया। अगर आपको ये चीज़ें थोड़ी समझ में नहीं आ रही होंगी एपीआई के सेटअप के बारे में, तो मैंने इस पे पूरी वीडियो बनाई है, एक बार देख लो, ये चीज़ें समझने में आपको बहुत ही हेल्पफुल होगा। अब देखो मेरे को पूरा डेटा मिल रहा है। तो अब मैं क्या करूँगा, आ, मैं एक जेसन पाथ डिफाइन कर देता हूँ। मेरे को पूरा डॉलर चाहिए, समझ रहे हो, पूरा डॉलर मतलब ये पूरा एरे चाहिए। जेसन पाथ अगर आपको नहीं पता तो एक बार देख लेना, पिछली वीडियोस मैंने बता रखा है। जैसे मैंने पूरा डॉलर कहा कि पूरे को पूरा जेसन चाहिए और इनका नाम देता हूँ मैं प्रोडक्ट्स कैटेगरी, ठीक है। अब प्रोडक्ट्स कैटेगरी में क्या होगा, इस जेसन का पूरा जो भी एरे आ रहा है वो इसमें स्टोर मैंने करा दिया, मैंने सेव कर दिया। अब हमारा एपीआई सेटअप का काम हो चुका है। अब क्या करेंगे, ड्रॉप डाउन में एक एपीआई को, इसी एपीआई को अटैच करेंगे और उसके बाद डायनामिक वैल्यू को प्रिंट कराएंगे, सिंपल। तो देखो हमारा एपीआई सेटअप हो चुका है। अब मैं जाता हूँ इसमें। अब देखो ड्रॉप डाउन में दो स्टेप करने हैं आपको। पहला बैकएंड क्वेरी ऐड करनी है। तो बैकएंड क्वेरी कैसे ऐड करते हैं, मैंने ड्रॉप डाउन को सेलेक्ट किया और यहाँ पे एक बैकएंड क्वेरी का ऑप्शन होता है, मैंने बैकएंड क्वेरी पे क्लिक किया और ऐड बैकएंड क्वेरी। यहाँ पे आप क्वेरी टाइप सेलेक्ट कर सकते हो, आप query selection, document from reference. अगर आप फायरबेस यूज कर रहे हो तो फायरबेस में आप अलग चीजें सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे मैं एपीआई कॉल यूज कर रहा हूँ तो मैं एपीआई कॉल पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे अपनी एपीआई चूज कर सकता हूँ मैं, ड्रॉप डाउन एपीआई और कंफर्म। अब मैंने क्या किया है, ड्रॉप डाउन को अटैच कर दिया अपने एपीआई से। अब क्या करूंगा, अब मेरे को सिंपल उस जो भी वेरिएबल मैंने जेसन पाथ में अभी डिफाइन किया है प्रोडक्ट कैटेगरी के नाम से, उसको मेरे को ड्रॉप डाउन में शो कराऊंगा। कैसे कराऊंगा, मैं आता हूँ इसमें और जहां पे हम ऑप्शन डिफाइन कर रहे थे मैं सारे ऑप्शन को पहले हटा देता हूँ और यहाँ पे ऑप्शन आता है हमारे पास सेट वेरिएबल। वेरिएबल सेट करूंगा तो कौन सा वेरिएबल सेट करना है, जो अभी आपने बैक एंड क्वेरी ऐड करी है उसी में तो वो वेरिएबल मिलेगा मुझे प्रोडक्ट कैटेगरीज के नाम पे। तो यहाँ पे देखो ऑप्शन आ रहा है ड्रॉप डाउन एपीआई रिस्पॉन्स, मतलब ड्रॉप डाउन एपीआई जो था उसका जो रिस्पॉन्स आ रहा है, क्या आपको उसमें से डेटा शो कराना है? तो हाँ भाई मेरे को उसी में शो कराना है। तो मैंने ड्रॉप डाउन एपीआई रिस्पॉन्स को चूज कर लिया। अब ये क्या है, इसमें से आपने जो भी पाथ डिफाइन किया है वो सेलेक्ट कर दो। तो मैंने अभी पाथ डिफाइन किया है प्रोडक्ट कैटेगरी जिसमें पूरा एरे था, तो मैंने प्रोडक्ट कैटेगरी भी चूज कर दी और कंफर्म कर, ठीक है। अब मेरा काम हो गया है खत्म। अब बस हमारा इतना ही काम है कि हम टेस्ट करते हैं और देखते हैं कि डायनेमिक डेटा आखिरकार आया भी कि मैं मजाक कर रहा हूँ। तो सिंपली मैं टेस्टिंग मोड पे क्लिक करता हूँ और ये ओपन कर देगा हमारा टेस्टिंग मोड। अच्छा, मैंने पहले से ओपन किया तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ और ये खुल जाएगा मेरा टेस्टिंग मोड। उसके बाद हम देखते हैं वैल्यू आई की नहीं। तो देखो मैं आ गया अपना टेस्टिंग मोड पे और ये मेरा एपीआई भी लोड करके इसने डेटा को शो कर दिया है। अब मैं सिंपली ड्रॉप डाउन पे क्लिक करूंगा तो जितने भी एरे में वैल्यू थी, जो वैल्यू यहाँ थी, smartphone, laptop, fragrance, skin care, वो सारी आपको शो हो गई होंगी, ठीक है। अब जैसे मैंने क्लिक किया, देखो ये डेटा जो स्टैटिक नहीं है वो एपीआई से आ रहा है, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि एपीआई से डेटा को हम कैसे ड्रॉप डाउन में शो करेंगे और वो ड्रॉप डाउन को हम कैसे डायनेमिक करते हैं। स्टैटिक वाला तो आपको पहले से ही पता था, बट I hope आपको ये चीजें समझ में आई होंगी कैसे एपीआई का सेटअप करते हैं ड्रॉप डाउन में और उसके बाद शो करते हैं वैल्यू को, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, thanks for watching.
Reason why we lose.